नमस्कार, kotputli education में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं पंकज शेरावत उपस्थित हूं आपके सामने महत्वपूर्ण जानकारी लेकर। जी हां, rajasthan university result 2023 को लेकर बार-बार डेली अपडेट आ रही है और रिजल्ट्स यहां पर आना शुरू हो चुके हैं। थोड़े दिनों पहले आपने देखा बीकॉम फर्स्ट और सेकंड का रिजल्ट आया और कल रात यहां पर बीकॉम फाइनल का रिजल्ट देखने को मिला। रिजल्ट के बाद में बहुत से सवाल, बहुत सी मार्कशीट पहुंच रही हैं हमारे इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप के माध्यम से, जहां पर रिजल्ट में बहुत से सवाल खड़े हैं कि एक तो अधूरा रिजल्ट, ऐसा भी सवाल देखने को मिला क्योंकि मार्कशीट बिल्कुल अधूरी थी, ऐसा भी हमें देखने को मिला। मार्कशीट भी मैं आपको प्रिंट भेज दूंगा टेलीग्राम पर, वहां से देख लेना आप, क्योंकि मार्कशीट में रिजल्ट पूरा नहीं दिया गया था, एक अधूरा रिजल्ट भी देखने को मिला। कुछ वर्ड ऐसे लिखे हुए हैं, हिंदी में लिखा हुआ है मैं, या फिर डिवीजन वाइज कुछ लिखा हुआ है। रिजल्ट में पास लिखा रहा है, अच्छे नंबर आ रहे हैं, लेकिन वहां पे समझ में नहीं आ रहा कि पास कहां पे लिखा रहा है, ऐसा भी सवाल देखने को मिला। PPTO का मतलब क्या है, SUPP का मतलब क्या है, रेवुलेशन फोरम, अगर हम रिजल्ट से असंतुष्ट हैं तो हम क्या कर सकते हैं, इन सभी चीजों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो बिल्कुल वीडियो में अंत तक बने रहें तथा जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना पूरा वीडियो के देखने के बाद में। जी हां, आज बात करते हैं rajasthan university result 2023। एक सवाल सबसे बड़ा, पहले उसके बारे में हम बात करेंगे कि बीकॉम के तो तीनों रिजल्ट आ चुके हैं, अब किसकी बारी है। अब थोड़ा सा धड़कनें तेज हो गई होंगी क्योंकि बाकी रिजल्ट में सबसे पहले अब किसका आएगा नंबर, बीएससी का नंबर आएगा, ये चीज आप ध्यान रखें। तो अब जो रिजल्ट आने वाला है बीएससी का आएगा, लेकिन कब तक आएगा? तो देखो, बीकॉम का रिजल्ट हमेशा से ही बहुत पहले आ जाता है और सबसे पहले एग्जाम इसके खत्म होते हैं, इसका कारण यह होता है। लेकिन बीएससी में क्या, उसमें बीकॉम में प्रैक्टिकल वगैरह भी नहीं होता, लेकिन जैसे बीएससी में क्या है, प्रैक्टिकल भी होते हैं, एग्जाम के बाद तक चलते रहते हैं, मौका मिलता रहता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा समय लग सकता है, ये चीज आप ध्यान रखें। मुझे ऐसा लगता है कि 10 जून के आसपास आ सकता है। अगर पहले भी कोई आया तो बीएससी सेकंड ईयर का रिजल्ट पहले आने के पूरे चांस रहेंगे, ये चीज आप ध्यान रखें, क्योंकि बीएससी सेकंड के पहले खत्म हुए थे, तो ये चीज आप ध्यान रखें। तो यहाँ पे बीएससी सेकंड का पहले आ सकता है, जैसे बीकॉम का पहले आया। हालांकि पहले हमेशा से क्या रहता था, पहले बीएससी फाइनल का आएगा, फिर उसके बाद बीएससी सेकंड ईयर का, फिर बीएससी फर्स्ट ईयर का। लेकिन इस बार क्या रहा है, जैसे बीकॉम का आया तो पहले बीकॉम सेकंड का आया, फिर बीकॉम फर्स्ट का आया और फिर बाद में बीकॉम थर्ड का। तो ठीक ऐसा ही देखने को बीएससी में भी मिल सकता है, थोड़ा सा गैप लगने वाला। अब ऐसा नहीं है कि बीकॉम फर्स्ट सेकंड का एक दिन आ गया, अगले दिन ही मतलब कि बीकॉम फाइनल का आ गया तो बीएससी का भी आज आ जाए, ऐसा मतलब अगले ही दिन आ जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। थोड़ा समय इसमें लगने वाला है, ये चीज आप ध्यान रखें, थोड़ा सा इंतजार करें, जून मिडल तक आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे, ये चीज आप ध्यान रखें। ये बात हो चुकी है इस रिजल्ट को लेकर। अब बात करते हैं अधूरा रिजल्ट क्या है। तो देखो, बीकॉम फाइनल का रिजल्ट आया, उसमें क्या देखने को मिला कि टोटल नंबर बहुत अच्छे नंबर आ रहे हैं, 300-400 नंबर देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इस साइड देख रहे हैं 3 4 5 4 5 6 ऐसा कुछ देखने को मिल रहा है। तो भैया एक बार रिजल्ट दोबारा निकाल के देख लेना आप ना, 2-3 बार ट्राई कर लेना, आपका रिजल्ट जो प्रॉपर है वो देखने को मिल जाएगा। अगर किसी को लगता है कि मेरे नंबर तो काउंट करने पे अलग ही आ रहा है, लेकिन इधर नंबर जो दिए हुए हैं उसके हिसाब से काउंट अलग बैठ रहा है, तो ये थोड़ा सा आप देख लेंगे, रिजल्ट दोबारा निकाल के देख लेंगे, ये चीज आप ध्यान रखें। अधूरा रिजल्ट जैसा कुछ नहीं है, वो साइट क्रैश का प्रॉब्लम था, इस वजह से रिजल्ट पूरा अपलोड नहीं हो पाया था।
अब बात करते हैं पास फेल और रास्ता, ये काफी चीजें जिसके पास भी हिंदी में फॉन्ट है, ये चीज आप ध्यान रखें। जिन्होंने हिंदी ट्रांसलेशन पे सेलेक्ट कर रखा है उसके लिए रास्ता लिखा आएगा। पास का मतलब होता है रास्ता हिंदी में, तो वो हिंदी की वजह से रास्ता लिखा हुआ है, ये चीज आप ध्यान रखें। जिसके भी पास लिखा हुआ है आप पास हो चुके हैं, बीकॉम आपका हो चुका है, ये चीज आप ध्यान रखें। ये बीकॉम की बात हो रही है ना। फेल, जिसका फेल लिखा आया है वो चीज आप ध्यान रखें, आप फाइनल ईयर में फेल हो चुके हैं, अब आपको फाइनल ईयर दोबारा से करना पड़ेगा, केवल फाइनल ईयर दोबारा से करना पड़ेगा, ये चीज आप ध्यान, अगर पहले कोई डू चलते आ रहा है तो वो भी आपको देने पड़ेंगे, मौका मिल जाएगा, ये चीज आप ध्यान रखें। तो ये चीज हो गई पास फेल रास्ता से रिलेटेड, है ना। अब आता है डिवीजन। हाँ, काफी विद्यार्थियों के नंबर आ रहे हैं, 300 प्लस नंबर आ रहे हैं, लेकिन उसको मार्कशीट में देखने को नहीं मिल रहा पास लिखा हुआ, क्योंकि पास तो हुए हैं भाई, 300 नंबर आ रहे हैं, सभी में बेहतर से ज्यादा नंबर हैं, दोनों का मिला के हम देखें सब्जेक्ट वाइज तो भी, लेकिन उसमें पास नहीं लिखा रहा। तो लेकिन उसमें क्या लिखा रहा है उस चीज को समझिए भैया। देखो रोमन संख्या में आपके पास कुछ वर्ड लिखे हुए आए होंगे, फर्स्ट सेकंड, है ना, इस टाइप से, ये रोमन संख्या में। अब देखो ये फर्स्ट जो है रोमन संख्या में है, इसको किसकी तरह दिखता है, इंग्लिश में आपको देखने को मिल रहा होगा आई की तरह। तो इसलिए जिसका भी हिंदी में फॉन्ट है उसका क्या नाम देखने को मिल रहा, वहां पे क्या रिजल्ट में देखने को मिल रहा होगा, आई, है ना, इस टाइप से। तो जिसके भी में लिखा हुआ है ना वो मतलब ध्यान रखें, हिंदी में जिसके लिखा है में तो वो फर्स्ट डिवीजन है, और जिसके रोमन संख्या में फर्स्ट लिखा हुआ है वो फर्स्ट डिवीजन आया, ये चीज आप ध्यान रखें। नंबर है उठा के देख लेना, 600 में से 300 से ऊपर हो, मतलब कि आपके ध्यान रखना 600 का 60% निकाल के देख लेना, 350 से ज्यादा नंबर होंगे आपके, ये चीज आप ध्यान रखें। तो ये चीज हो गई यहाँ पे, ठीक है। सेकंड, जिसके भी सेकंड डिवीजन लिखा है उसके सेकंड लिखा हुआ आया हुआ, तो ये हो गई डिवीजन से रिलेटेड चीजें। काफी विद्यार्थी कह रहे हैं पी ए डबल एस लिखा है तो ही पास है क्या? नहीं, अगर ऐसा भी लिखा है तो भी पास है, इस चीज आप ध्यान रखें। वो आपका एग्रीगेट करके आपको परसेंटेज उसने बता दिया कि आपका डिवीजन, आपका जो ग्रेजुएशन है इस डिवीजन के तहत पास हुआ है, बीकॉम फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों का मिला के उसने ग्रेड यहाँ पे ग्रेड दे दिया, ये चीज आप ध्यान रखें। एक सवाल इसके बीच में आपको और बता देता हूँ, काफी विद्यार्थियों के रिजल्ट में पास भी लिखा आ गया, लेकिन वो कह रहे हैं कि हमारे टोटल बेहतर नंबर नहीं हो रहे, फिर भी कैसे पास लिखा रहा। मतलब कि दो सब्जेक्टों के, दो सब्जेक्टों में तो बेहतर से ज्यादा है, लेकिन एक सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें बेहतर से कम नंबर है, तो ध्यान रखो बासठ से ऊपर होगा भैया, ये चीज आप ध्यान रखें, तिरसठ से ऊपर नंबर होंगे उसमें। तो क्या है कि वहां पे ग्रेस लग सकती है, ये चीज आप ध्यान रखें, जो आपके जो मेन मार्कशीट आएगी उसमें लिखा आएगा ग्रीस लग गई होगी वहां पे, जिसको हम ग्रेस बोलते हैं ना, ये चीज आप ध्यान ग्रीस बोलते हैं, तो ये ग्रीस लग वहां पे लग गई होगी, नौ नंबर तक की मैक्सिमम लग जाती है, ये चीज आप ध्यान रखें। रिजल्ट तक की बात हो गई, डिवीजन तक की बात हो गई। अब आता है PPTO लिखा हुआ क्या है, PPTO का मतलब क्या है, तो देखो PPTO का मतलब क्या है, पेपर पास थर्ड ओनली, यानी कि ऐसे विद्यार्थी, ऐसे विद्यार्थी जिनका फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में से कोई डू चलता आ रहा था और फर्स्ट अब की बार फाइनल का एग्जाम उन्होंने दिया, डू एग्जाम भी उन्होंने दिया। तो भैया देखो पेपर फाइनल के तो आपके पास हो गए, ये तो कंफर्म है। Paper pass third only, PPTO का मतलब है पेपर पास थर्ड ओनली, यानी फाइनल का पेपर तो पास हो चुका है आपका, लेकिन जो आपका डू चल रहा था फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का वो फिर से डू रह गया है। ये चीज आप ध्यान रखें, देख लेना पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट के जो नंबर चाहिए होते हैं, छत्तीस नंबर चाहिए होते हैं बीकॉम वालों को एक सब्जेक्ट में, उससे डाउन जा रहा होगा, ये चीज आप ध्यान रखें। सबसे इंपॉर्टेंट बात आपके लिए, PPTO का मतलब पेपर पास थर्ड ओनली, यानी थर्ड ईयर में तो पास हो गए भैया, लेकिन आपका जो पिछला कोई ड्यू चल रहा था वो वहां पे रह गया होगा, इस कारण से PPTO लिखा आया है। ध्यान रखें, फॉर्म आपको वही फाइनल ईयर का भरना पड़ेगा जब एग्जाम फॉर्म भरे जाएंगे, ये चीज आप ध्यान रखें। उसके बाद अब देखो दूसरी चीजें हैं, PPTO में आप सप्लीमेंट्री लगा सकते हैं क्या? बिल्कुल लगा सकते हैं। PPTO वाले विद्यार्थी जिसका भी एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट हो, पेपर पास थर्ड ओनली है, तो PPTO वाले भी सप्लीमेंट्री फॉर्म लगा सकते हैं। ये चीज आप ध्यान रखें, बहुत जल्द आएंगे जब रिजल्ट आ जाएंगे सभी के, उसके बाद में यानी कि एक डेढ़ महीने के अंदर आपको सप्लीमेंट्री फॉर्म देखने को मिलेगा। आपको मौका फिर से मिलेगा कि आपके जो पिछले पेपर है या फिर फाइनल का वो पेपर है वो पास कर लिया जाए, तो ये ध्यान रखें। तो PPTO वाले भी ये चीज आप ध्यान रखें, सप्लीमेंट्री लगा पाएंगे। ये क्लियर हो गया। अब बात करते हैं सप्लीमेंट्री, ये चीज आप ध्यान रखें। सप्लीमेंट्री का क्या मतलब है, SUPP का मतलब क्या है? सप्लीमेंट्री, जिसके भी S U P double, S U double P लिखा है उसका मतलब है सप्लीमेंट्री आप आ चुके हैं। कोई भी पेपर आप देख लेना, चाहे जिसका फाइनल में अगर रहा होगा बैक एक पेपर या फिर एक सब्जेक्ट के दोनों पेपर बैक रहे होंगे तो आपका SUPP लिखा आया होगा, ये चीज आप ध्यान रखें। अब आपको लगता है कि हम रिवेल के आसपास हैं कहीं, मतलब कि बहत्तर के जो आंकड़ा है बहत्तर नंबर का पासिंग मार्क्स का, उसके आसपास कहीं है, तो रिवेल लगा देना, क्या पता आप पास हो जाए, नंबर बढ़ सकते हैं वहां पे रिवेल में, तो आप पास हो सकते हैं, एक मतलब कि वहां पे बच जाएगा, क्योंकि सप्लीमेंट्री की अलग से मार्कशीट आएगी। अगर आपने सप्लीमेंट्री एग्जाम दिया तो आपके पास दो मार्कशीट हो जाएंगी, एक तो जिसमें SUPP लिखाया है और एक जो सप्लीमेंट्री एग्जाम देने के बाद में आएगा। तो ये ध्यान रखिए दो मार्कशीट हो जाएंगी अगर आपके सप्लीमेंट्री एग्जाम दिया तो, ये चीज आप ध्यान रखिए। अगर सप्लीमेंट्री आप नहीं देते हैं और पहले मान लो रिवेल में पास हो जाते हैं तो आपकी एक ही मार्कशीट रहेगी जो आपकी अभी आई है, उस SUPP को आप क्लियर करवा ही लेंगे, जो मतलब कि आपका रिजल्ट आता है रिवेल लगाएंगे तो उसमें अगर नंबर बढ़ते हैं तो वो क्लियर होकर आ जाएगा, वो एक ही मार्कशीट रहेगी पूरे सब, ये ध्यान रखें ग्रेजुएशन की। तो ऐसे चीजें हो गई सप्लीमेंट्री से रिलेटेड। अब सवाल है सप्लीमेंट्री के फॉर्म कब भरे जाएंगे, तो सभी के रिजल्ट जब आ जाएंगे उसके बाद में फॉर्म लगेगा भैया। अब किसी का ऐसा नहीं है, किसी का मान लो कि पेपर पास थर्ड ओनली, जैसे PPTO वालों को बताया मैंने सप्लीमेंट्री लगा सकते हैं, तो किसी का फाइनल ईयर क्लियर है लेकिन फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में से कोई बैक चल रहा है, अभी भी बैक हो गया, तो वो भी सप्लीमेंट्री का फॉर्म लगा सकते हैं और उसको पास कर सकते हैं, ऐसा मौका आपको लगेगा। सप्लीमेंट्री में क्या होता है भैया, साल बच जाती है अगर आप सप्लीमेंट्री में पास हो जाते हैं तो। एक डेढ़ महीने के बाद में फॉर्म आएंगे और ठीक उसके दस पंद्रह दिन के बाद में एग्जाम लग जाता है। तो यानी कि सितंबर के आसपास आपके एग्जाम लगेंगे सप्लीमेंट्री के, अगस्त सितंबर के आसपास है ना, सारे रिजल्ट आने के बाद में फॉर्म आएंगे, फॉर्म पंद्रह बीस दिन चलेंगे, उसके बाद में फॉर्म भरने के बाद में आपका एग्जाम होगा और सेंटर आएंगे और वहां पे एग्जाम देना पड़ेगा। पिछली बार सेंटर अपने क्षेत्रीय जो एरिया है, मतलब कि आपका जहाँ पे कॉलेज है वहीं पे आ गए थे, लेकिन पहले हमेशा यूनिवर्सिटी जयपुर ही मतलब सप्लीमेंट्री एग्जाम लगता था। तो इस बार कहाँ होगा, ये फॉर्म जब आएंगे तभी पता चलेगा, ये चीज़ आप ध्यान रखें।
रिविलेशन की बात करते हैं। रिविलेशन का क्या है अर्थ? जो भी रिजल्ट से असंतुष्ट हैं, जिनको लगता है मैंने बहुत अच्छे से पेपर किया था लेकिन नंबर कम आ रहे हैं, काफी विद्यार्थी कह रहे थे कि एक में तो मेरे साठ नंबर आ रहे हैं, एक में पांच ही नंबर आ रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? तो बिल्कुल भैया कॉपी चेक में कहीं गड़बड़ हो गई होगी, कॉपी मतलब जो नंबर मार्किंग सिस्टम जो कंप्यूटर में चढ़ता है उसमें कहीं प्रॉब्लम हो गई होगी। तो रिवलेशन का फॉर्म आता है, ये चीज़ आप ध्यान रखें, वो लगा देना, ये सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए। रिवलेशन नंबर बढ़ जाते हैं, इसको लेकर जैसे फॉर्म चालू होंगे आपको बता दूंगा। अब ध्यान रखो रिवलेशन का फॉर्म कब चालू होता है, जिस दिन रिजल्ट आया है ना उसके दूसरे या तीसरे दिन से ही चालू हो जाता है। rajasthan university के ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट आ जाता है उसको लेकर। जैसे ही अपडेट आएगा आपको वीडियो लेकर उपस्थित होऊंगा, सारी चीजें समझाऊंगा। रिवलेशन लगाना चाहिए नहीं लगाना चाहिए, नंबरों का गणित किस हिसाब से रहने वाला है, बेहतर किस हिसाब से करने हैं, कौन से में रिवेल लगाना चाहिए, इन सभी चीजों के बारे में हम बात करेंगे उस वीडियो में, जो कि स्पेशल रिवलेशन को लेकर रहेगा। ये चीज आप ध्यान रखें। पिछले वीडियो पिछले साल के भी मैंने डाले हुए हैं, उसको भी आप देख लेंगे, लेकिन वो पचास परसेंटेज वगैरह पैटर्न पे थे तो उसमें काफी कंफ्यूजन आपको हो जाएगा। लेकिन अभी जो नया लेटेस्ट वीडियो आएगा वो रिवलेशन फॉर्म चालू होते ही आ जाएगा, तो ये ध्यान रखें। तो रिवलेशन में एक पेपर का तीन सौ नब्बे रुपये चार्ज होता है भैया, ये चीज़ आप ध्यान रखें। एक पेपर का है ना, ये चीज़ आप ध्यान रखें। एक सब्जेक्ट का करेंगे तो तीन सौ नब्बे को दो से गुणा कर लीजिए, उसके हिसाब से चार्ज होता है, ये चीज़ आप ध्यान रखें। पचास परसेंटेज सब्जेक्ट में ही आप रिवलेशन लगा सकते हैं, ये चीज़ आप ध्यान रखें। जैसे हुआ कि छह पेपर होते हैं भैया बीकॉम फाइनल में, बीकॉम फाइनल में छह पेपर होते हैं तो तीन में ही आप रिवलेशन लगा पाएंगे, ये चीज़ आप ध्यान, यानी पचास परसेंट पेपर में ही आप रिवलेशन लगा पाएंगे। तो ये अपडेट है rajasthan university BCom result जो आया है फाइनल ईयर का, उसमें बहुत से सवाल देखने को मिल रहे थे। अगर आपका कोई सवाल रह गया, हम आपके मार्कशीट में इनसे अलावा भी कुछ लिखा आया है तो कमेंट कर देना, उसका जवाब मिल जाएगा, ये चीज़ आप ध्यान रखें। या फिर इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आप मुझे बता देंगे, आपको मैं उसके बारे में डिटेल से समझा दूंगा, ये चीज़ आप ध्यान रखें। दूसरा बात करते हैं कि काफ़ी ऐसे विद्यार्थी जिनको समझ में नहीं आ रहा है रिजल्ट अभी भी, तो ध्यान रखें इंस्टाग्राम आपके लिए ओपन है, वहाँ पे अपनी मार्कशीट भेज दीजिए, वहाँ से आपको देख के रिजल्ट बता दिया जाएगा कि किस हिसाब से आपके रिजल्ट में क्या समस्या रही है। तो ध्यान रहे, आने वाले समय में ऐसे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। कोई सवाल रह गया तो चैनल पर कमेंट कर देना। जुड़े रहें चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.